सल्मान खान के घर गैलेक्सी अपार्टमेंट के बाहर हुए फाइरिंग मामले में मुंबई क्राइम ब्रांच के टीम ने मंगलवार को एक और शक्स को गिरफतार किया है इस पाइरोपी को रादस्थान से गिरफतार किया गया है जिसका नाम मुहमद रफीक चोधरी है मुंबई लाकर किला कोट में पेश करेगी पुलिस सूत्रों के मताबिक चोधरी ने इस मामले में गिरफतार दो शूत्रों सागरपाल और विकी गुपता को पैसे जुटाने और सल्मान के घर की रेकी करने में मदद की थी क्राइम ब्रांच के टीम आरोपियों को रादस्थान से मुंबई लेकर आ रही है यहां आरोपियों को किला कोट में पेश किया जाएगा जोहाँ पुलिस पास दिन की कस्टिडी की मांग कर सकती है यह इस मामले में क्राइम ब्रांच की तरफ से की गई पाच्वी गिरफतारी है